आप देख रहे हैं SNS TV जी मैं जैते वारांसी पुलिस कमिस्णरेट हुआ है महिलाओं से संबंधित काफी मामलों में सुनवाई हो रही है महिलाओं संतुर्ट भी है लेकिन शासंग की क्या मंसा है और किस बिंदू पे कार होना चाहिए महिला प्राथ को लेकर शासंग की मंसा बिल्कुल इसपर्ष है जीरो टालरेंस के महिला अथ्वा पीडिता यदि थाने पर पहुंसती है या उससे पीडा से संबंधित कोई प्राथना पत्रप्राथ होता है तो उसमें थाने इस तरसे शीग्रता से लीगर कारवाही करी जाए इसमें किसी भी प्रकार का कोई हस्तर शेव बेरेबल नहीं है सिर्फ कानूनी एक्षन का प्रगधान है जी बिल्कुल एक तरह से देखा जा तो आपके माध्यम से एक ट्रेनिंग प्रोग्राम का आयोजन भी किया गया और जिससे काफी थानों के लोग आए और उस ट्रेनि विशेश भी है उनके माल दर्शन और नित्रित में हम लोगों ने ट्रेनिंग का प्रोग्राम चलाया है ताकि जनता से और विशेशकर महिलाओं से पुलिस जनका बेवहार समवेदन शील मान भी हो और कानून कानूनी स्तर पर जो उनकी मदद हो सके उसके प्रतिवों भी प्रकार के सामाजीक राजवीतिक या पारिवारिक परिवेश के दवा में कारें इस चीज से उनको बाहर निकाल कर एक विचारधारा संप्रेशित की जानी है कि पीडिता की मदद कानूनी इस तर से करें क्योंकि वह एक इंफोर्समेंट बॉडी है यह हम लोगों का सद प्रेटफार्म थाने तक जो शाशन ने एक प्रेटफार्म दिया महिला हेल्पडेस का प्रत्तेक थानों पर वहां पर जाकर अपनी बात कह रही है तो उनकी पूरी मदद की जाए जो कानूनी मदद है पूरी की पूरी मौके पर जाए मदद हो जी बिलकुल और हमारे SNS TV च करें उसका प्रभाव बढ़ा है आप लोगों की जागरुकता भी बढ़ी है और हमारा प्रयास है अपनी संकोच हो करके अपनी बात को सामने ले आए ताकि उन बातों का कानूनी धंग से समाधान निकाला जा सके और किसी भी प्रकार के दबाव को महसूस नहीं करें बहुत चोटी-चोटी समस्या है जो प्राखना पत्रों के माध्रम से मुझे देखने को मिलती है जैसे मोबाइल की समस्या है परिवार या पती पूरा समय ना बच्चों को दे रहे हैं ना अपनी पत्नी को दे रहे हैं ना घरेलू कामकाजों में हाथ पटाते हैं जबकि मोबाइल पत्नी के हाथ में भी है तो जरूरी है कि उन सब चीजों को थोड़ा समाजी डंग से समाधान करने की दूसरा घरेलू हिंसा समध्री समस्याएं धहेजुद्पीड़ा समध्री समस्याएं भी हमारे समक्षाति हैं तो हम आप लोगों से यही कहें कि आप सहन न करें आप समयध करना सुमिशित करें इसमें हम हमारी कमिशनरेट पुलिस निरंतर आपके सहयोग में है और आपकी सुरक्षा ही हमारा संकल्ब है यह मेरा बहुत बहुत दढ़ी मांदा है